दोस्तों, महाराष्ट्र के चुनावी नतीजे ने सबको चौंका कर रख दिया। एक तरफ विपक्षी पार्टी ये कहती रही है कि ये जनता का मैंडेट नहीं हो सकता है, ये चुराई हुई सरकार बनी हुई है। तो लगातार ये सवाल उठ ही रहा था, लेकिन उस बीच एक खबर ऐसी निकलकर सामने आ रही है कि अगर आप देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। जिस तरीके से झारखंड और महाराष्ट्र के नतीजे आए, उसके बाद से लगातार चुनाव आयोग और Rajiv Kumar पर सवाल खड़ा किया जा रहा है कि जिस तरीके से हरियाणा के चुनावी नतीजे आए, उसके बाद कांग्रेस पार्टी ने कई सीटों पर आरोप लगाया कि वहां पर ईवीएम के साथ कुछ छेड़छाड़ हुई है। इकतीस सीटों की सूची चुनाव आयोग को दी गई थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। वो मामला हाईकोर्ट पहुंचा है। हाईकोर्ट में कहा गया है कि सारे सबूत मौजूद हैं, चौदह सीटों के मैसेज पहले आए थे और उन्हीं पर कांग्रेस पार्टी की हार हुई है। तो दोस्तों, महाराष्ट्र में भी कुछ ऐसा ही खेला क्या चुनाव आयोग और Rajiv Kumar ने कर दिया है कि जिस तरीके से लगातार Rajiv Kumar और भारतीय जनता पार्टी की मिलीभगत सामने आती है और उस पर लोग सवाल पूछते हैं, क्या वो सच में ऐसा ही हो रहा है? क्योंकि महाराष्ट्र से जो खबर निकलकर सामने आ रही है पूरी तरीके से वो चौंकाने वाली है। ईवीएम के खिलाफ अब जन आंदोलन करने की तैयारी पूरी तरीके से शुरू हो चुकी है। सड़क से सदन तक और सदन से सड़क तक अब इस लड़ाई को विपक्षी पार्टी पूरी तरीके से एक रोड मैप तैयार करके लड़ने की योजना बना रही है। लेकिन जिस तरीके से जो महाराष्ट्र से खबर निकलकर सामने आ रही है, हम आपको बताएंगे और उसके बाद आगे की चर्चा करेंगे कि जिस तरीके से Rajiv Kumar की मुश्किलें महाराष्ट्र के बाद क्या बढ़ने वाली हैं। पहले आप इस वीडियो को देखिए, उसके बाद हम आगे बात करेंगे कि जिस तरीके से लोग अब election commission के खिलाफ ही एक महाज खोलने की तैयारी कर रहे हैं। आपने वीडियो देखा और सुना कि साफ तौर पर चुनाव आयोग के खिलाफ नारेबाजी की जा रही है। क्या अब चुनाव आयोग की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं कि जिस तरीके से लगातार ये सवाल होता रहा और उत्तर प्रदेश में जब धांधली की खबरें सामने आ रही थी, प्रशासन पूरी तरीके से लोगों को डराने और धमकाने का काम कर रहा था, तभी अखिलेश यादव ने ट्वीट करके कहा था कि चुनाव आयोग को जन आंदोलन के लिए तैयार रहना चाहिए। अब चुनाव आयोग के खिलाफ एक लड़ाई और लंबी लड़ाई लड़ी जाएगी जो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और हरियाणा से जिसकी शुरुआत होगी। तो क्या महाराष्ट्र की धरती से अब उसकी शुरुआत हो चुकी है? तस्वीरें आपने देखी, वीडियो आपने सुना। ये वीडियो महाराष्ट्र के एक गांव की है जहां पर कांग्रेस को जीरो वोट मिले हैं। गांव वाले प्रदर्शन कर रहे हैं कि उन्होंने कांग्रेस को वोट दिया, एक के बाद एक चुनाव संदिग्ध होता चला जा रहा है। गांव वाले साफ तौर पर यह कह रहे हैं कि हमने कांग्रेस पार्टी को वोट दिया तो आखिर हमारा वोट कहां गया। जो आरोप या जो बातें कही जा रही थी चुनाव आयोग के सिलसिले में, election commission के सिलसिले में और Rajiv Kumar पर, क्या वो अब सच साबित हो रही है? गांव वालों ने सीधे तौर पर Rajiv Kumar की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। उन्होंने कहा कि हमने कांग्रेस पार्टी को वोट दिया तो आखिर कांग्रेस पार्टी को इस गांव से जीरो वोट कैसे मिल गया? वो तमाम वोट कहां चले गए? जो वोट दिए गए वो तमाम वोट कहां गए? अब इस वीडियो के नीचे लोग क्या कुछ लिख रहे हैं हम वो भी जानते हैं कि आखिर जनता क्या सोच रही है महाराष्ट्र के चुनाव को लेकर। देखिए, एक यूजर ने लिखा कि इसे बड़े पैमाने पर देश की जनता के सामने लाने की जरूरत है, आंदोलन हो, जनता सड़क पर उतरे। एक दूसरे यूजर ने लिखा कि जब तक ईवीएम है चुनाव पारदर्शी हो ही नहीं सकते, अब चुनाव के नाम पर मजाक हो रहा है। दूसरे यूजर ने लिखा कि 90% जनता ने BJP को वोट नहीं दिया है, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीत रही है। एक दूसरे यूजर ने लिखा कि कांग्रेस इस पर बड़ा एक्शन लेगी, कांग्रेस को सड़क पर ईवीएम के खिलाफ उतरना ही होगा और सारे चुनाव का बाइकॉट करना होगा। दूसरे यूजर ने लिखा कि विपक्ष सड़कों पर उतरे, दिल्ली और बिहार चुनाव से पहले ईवीएम बैन होना चाहिए और दिल्ली और बिहार का चुनाव बैलेट पेपर से होना चाहिए। तो दोस्तों, अब वही तमाम चीजें लोगों ने लिखना शुरू कर दिया है। क्या चुनाव आयोग के खिलाफ जिस जन आंदोलन की बात अखिलेश यादव ने करी थी उसकी शुरुआत महाराष्ट्र से होने जा रही है? तस्वीरें साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि लोग चुनाव आयोग के दफ्तर के सामने पहुंच चुके हैं और वहां मांग की जा रही है कि आखिर जब लोगों ने कांग्रेस पार्टी को वोट दिया तो सारे के सारे वोट कहां चले गए, आखिर जीरो वोट कांग्रेस के प्रत्याशी को कैसे यहां से मिला है, इसका जवाब चुनाव आयोग को देना चाहिए। तो आप अंदाजा लगाइए कि जिस बात की आशंका जताई जा रही थी, जिस बात का शक किया जा रहा था और लोग लगातार ये कह रहे थे कि मशीनों से छेड़छाड़ की जा रही है, जिसका मामला हाईकोर्ट भी पहुंचा है, लेकिन उससे पहले जब ईवीएम का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था तो उस वक्त तत्कालीन chief justice of India D Y Chandrachud ने इस अर्जी को खारिज कर दिया था, यानी उस पर सुनवाई नहीं हुई थी। आप अंदाजा लगाइए कि अब लगातार जनता भरोसा नहीं कर पा रही कि आखिर इस देश में चुनाव निष्पक्ष हो रहा है या नहीं। जिसको हमने वोट दिया है क्या उसी को वोट पड़ा है या किसी और पार्टी के हक में वोट चला गया है। अब ऐसा ही कुछ मामला था जब चुनावी नतीजे आ रहे थे और स्वरा भास्कर के पति फहद अहमद 17 राउंड तक वो आगे थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने आरोप लगाया कि 90% चार्ज वाली ईवीएम मशीनें खुली, वहां से मैं पीछे होता चला गया और मेरी हार हो गई। महज वो 3 या 4 हजार वोटों से उनकी हार हुई है। तो आप अंदाजा लगाइए कि लगातार ऐसी खबरें आती हैं और उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं होती है, चुनाव आयोग कोई भी जवाब नहीं देता है। देखिए, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के नतीजों पर एक्ट्रेस स्वरा भास्कर ने भी सवाल उठाए हैं। पति की हार के बाद उन्होंने कहा कि पूरा दिन वोटिंग के बावजूद ईवीएम निन्यानवे फीसदी तक चार्ज कैसे हो सकती है।
आरोप लगाया कि जैसे ही पूरी चार्ज ईवीएम मशीनें खुली, भाजपा समर्थित एनसीपी को वोट मिलने लगे। उन्होंने आयोग से जवाब की मांग की है। स्वरा भास्कर ने जो दावा किया है, ये कोई पहला मामला नहीं है। हरियाणा में काउंटिंग के बाद भी यही मामला उठा था और उसके बाद अब महाराष्ट्र में भी यही मामला सामने आया है कि जहां पर निन्यानवे परसेंट नब्बे परसेंट चार्ज वाली बैटरी मिली है, वहां पर जहां पर निन्यानवे परसेंट और नब्बे परसेंट चार्ज वाली मशीनें मिली हैं, वहां पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी की जीत हुई है। जहां पर साठ सत्तर परसेंट चार्ज वाली मशीनें मिली हैं, वहां पर वहां पर कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी को जीत मिली है। तो आप अंदाजा लगाइए कि आखिर ये खेल क्या चल रहा है। और जिस तरीके से महाराष्ट्र के गांव में लोगों ने वोट तो दिया कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी को, लेकिन एक वोट भी उसको मिला ही नहीं, आखिर वो सारा का सारा वोट कहां चला गया? तो जो शक हो रहा था और लोग ये कह रहे थे कि आखिर क्या हैक हो सकता है या ऐसी कोई चीजें हो सकती हैं, तो वो खुलकर सामने आ रही हैं। यानी कि जो जन आंदोलन की बात हो रही थी, सदन से सड़क तक एक आंदोलन की तैयारी करने की बात चल रही थी, क्या उसकी शुरुआत महाराष्ट्र से होने वाली है? क्या महाराष्ट्र की धरती से ऐसा कुछ होने जा रहा है? क्योंकि संजय राउत भी कह रहे हैं कि हमने लड़ाई लड़ी और हार अभी नहीं मानी है, ये लड़ाई लंबी है और देर तक जाएगी, लेकिन अब पूरी तरीके से हम बैठकर और इस पर चर्चा करेंगे और लंबी लड़ाई के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि जल्द ही कुछ बड़ा ऐलान किया जाएगा और उसके बाद जिस तरीके से चुनाव आयोग आंखें मूंद कर बैठा है, उसके ऊपर भी अब कार्रवाई की बात की जाएगी और तमाम तरह के सवाल किए जाएंगे। इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं कि जिस तरीके से कांग्रेस के प्रत्याशी को वोट ही नहीं मिला, जीरो वोट मिलने की बात की जा रही है, लेकिन ये वीडियो महाराष्ट्र के किस गांव की है अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन साफ तौर पर लोग कह रहे हैं कि हमने वोट दिया लेकिन वोट हमारा कहां गया। आपकी क्या राय? कमेंट बॉक्स अपनी राय जरूर दें और ऐसे तमाम खबरों के लिए देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।